अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome back again. मैं मोहम्मद वकास हूं और ये है आपका चैनल MWS Chemistry। और प्रीवियस लेक्चर में MOT molecular orbital theory पे हमने डिस्कशन की थी और हमने फॉर्मेशन जो थी वो देखी थी O2 की, O2 उसके आयंस की भी बाद में हमने बॉन्ड ऑर्डर वगैरह मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस किया था। देन हमने देखा था F2 मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन को। तो आज हम इस लेक्चर में N2 की फॉर्मेशन को देखने लगे। पहले तो मैं इस लेक्चर में N2 की फॉर्मेशन बता दूंगा आपको, ठीक है। अगर आपने पहला लेक्चर वो मेरा सुना है तो ठीक है, अदरवाइज उसको सुन लें या आपको पहले पता होना चाहिए, ठीक है जी। तो N2 की जो फॉर्मेशन है हमारे पास ये कैसे होगी पहले तो ये देखेंगे। नंबर टू, फिर जो N2 की फॉर्मेशन है और O2 या F2 की फॉर्मेशन है on the basis of MOT, उनमें क्यों डिफरेंस आता है, कहां पे आता है, वो मैं आपको इस लेक्चर में बताऊंगा। और कुछ हमारे पास होमोन्यूक्लियर डायटोमिक मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो मैं एंड पे थोड़ा सा आपको उनका जो है वो टच दूंगा। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा काम है वो है फॉर्मेशन ऑफ N2। कैसे होगी, इसका मैग्नेटिक बिहेवियर, इसका जो बॉन्ड एनर्जी है, इसका जो बॉन्ड ऑर्डर है वो कैसे आता है, तो आइए इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसको स्टार्ट करेंगे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से। सो इसका एटॉमिक नंबर होता है सेवन, कॉन्फ़िगरेशन है one s two, two s two, two p x one, two p y one and two p z one as well. So ये होगी हमारी electronic configuration for nitrogen atom. अब दो नाइट्रोजन एटम्स आपस में मिलेंगे, दो नाइट्रोजन एटम्स के एटॉमिक ऑर्बिटल्स N2 बनाने के लिए, इधर भी नाइट्रोजन के, इधर भी नाइट्रोजन के एटॉमिक ऑर्बिटल्स होंगे, वो आपस में करेंगे ओवरलैप, ओवरलैपिंग से बनेंगे बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और anti bonding molecular orbital. Bonding low energy पे होंगे, एंटी बॉन्डिंग हायर एनर्जी पे होंगे। लो वाले कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से बनते हैं, हायर वाले डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस से बनते हैं। लो वाले स्टेबल होते हैं, हायर वाले अनस्टेबल होते हैं। ये बॉन्ड फॉर्मेशन करवाते हैं, ये बॉन्ड ब्रेकेज करवाते हैं। ये सारा कुछ मैंने प्रीवियस लेक्चर्स में एक्सप्लेन कर रखा है। तो अब देखें हमारे पास है नाइट्रोजन का एक नाइट्रोजन का टू एस ऑर्बिटल, ये दूसरे नाइट्रोजन एटम का भी यहाँ पे क्या है टू एस एटॉमिक ऑर्बिटल। यहाँ चूंकि ये एनर्जी डायग्राम होती है तो यहाँ पे हम एनर्जी के लिए एक लाइन लगा लेते हैं, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ ई। अब ये करेंगे ओवरलैप दोनों एटॉमिक ऑर्बिटल्स, इनकी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगी तो ये बनेगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, डिस्ट्रक्टिव होगी तो क्या बनेगा एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ठीक है। तो ये होगा हमारे पास सिग्मा टू एस, तो ये होगा sigma star two s. Bonding जो है वो सिग्मा टू एस है, anti bonding sigma star two s है यहाँ पे। तो देखो टू एस में कितने इलेक्ट्रॉन है, वन एस मैंने क्यों नहीं बनाया, क्योंकि इनर शेल में आता है, इनर्ट पेयर होता है, इसको छोड़ देते हैं। तो यहां पे दो इलेक्ट्रॉन्स, यहां पे दो, तो दो चले जाएंगे बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल टू एस में, सिग्मा टू एस में, और दो एंटी बॉन्डिंग में सिग्मा स्टार टू एस में। ये मैंने ना सिग्मा टू एस लिखा है यूं, ठीक है। अब हम आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारे पास है two p x, two p y, two p z, ये तीन है, तीनों कहलाते हैं डीजनरेट एटॉमिक ऑर्बिटल। तीनों की एनर्जी सेम है, शेप सेम है, ओरिएंटेशन का डिफरेंस है। बहरहाल हमने तो एनर्जी के मुताबिक देखना है। So we have, uh, these three atomic orbitals with same energy like that. तो एक दो तीन, इसके बिल्कुल यहाँ पे दूसरे नाइट्रोजन एटम के एक दो और ये तीन। एक का नाम हमारे पास है two p x, two p y, two p z. इसी तरतीब में यहाँ पे लिख लें two p x, two p y और टू पी जी। यहां तक क्लियर हो गया। अब ये करेंगे ओवरलैपिंग, कंस्ट्रक्टिवली भी इंटरफेयर करेंगे और डिस्ट्रक्टिवली भी। छह है ना तादाद में, तीन इधर तीन इधर, तो छह ही नए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स बनेंगे, उनमें से तीन बॉन्डिंग होंगे और तीन एंटी बॉन्डिंग होंगे। तो देखते हैं, अब ये ओवरलैप कर रहे हैं, पहले बॉन्डिंग वाले बना लेते हैं। तो ये हमारे पास एक और ये दो, तो ये हो गए तीन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। यहाँ पे डिफरेंस आया है, देख लें थोड़ा सा, अगर आपको O2 की फॉर्मेशन की समझ है या F2 की, तो आपको डिफरेंस समझ आ गया होगा कि क्या डिफरेंस आ रहा है। डिफरेंस ये आ रहा है कि यहाँ पे जो पाई टू पी वाई है ये वाला और पाई टू पी जी, ये एनर्जी में लोअर एनर्जी में आ रहे हैं, और ये सिग्मा टू पी एक्स ये हायर एनर्जी पे चला गया। ये डिफरेंस आया। ये क्यों आया इसको तो हम आगे चल के देखेंगे, लेकिन ये डिफरेंस आ गया है। इन दोनों के एंटी बॉन्डिंग ये पढ़ें, pi star two p y और pi star two p z, और ये होगा सिग्मा स्टार टू पी एक्स। ये इसका ये एंटी बॉन्डिंग है, इन दो के ये एंटी बॉन्डिंग है। अब इलेक्ट्रॉन्स लिख लेते हैं, इसमें एक इलेक्ट्रॉन, इसमें एक, इसमें एक, इस तरह यहां पे भी एक एक है। तो जब, अ, ये इलेक्ट्रॉन छः हैं तो सबसे पहले वो लोअर एनर्जी में जाएंगे ना, तो यहाँ पे ये फिल हो जाएंगे। एंटी बॉन्डिंग में कोई इलेक्ट्रॉन यहाँ पे मौजूद नहीं होगा। अब हम बात करेंगे इनके बॉन्ड ऑर्डर की। बॉन्ड ऑर्डर कैसे हम निकालते हैं वो आपको पता है। बॉन्ड ऑर्डर में हम number of electron in bonding molecular orbital minus करते हैं number of electrons in anti bonding molecular orbital. तो जो हमारे पास आंसर आता है वो होता है हमारे पास बॉन्ड ऑर्डर। तो हमारे पास बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में दो, चार और ये छह इलेक्ट्रॉन्स हैं टोटल। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ छह इलेक्ट्रॉन्स हैं हमारे पास बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। कोई भी इलेक्ट्रॉन एंटी बॉन्डिंग में है नहीं, कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में। और डिवाइड करें टू, ये फॉर्मूला आता है। इसका आंसर कितना आएगा? तीन। इसका मतलब ये है कि दो नाइट्रोजन एटम्स के दरमियान ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड होता है, ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड होता है, जिनमें से, अ, दो पाई बॉन्ड्स हैं और एक सिग्मा बॉन्ड है। ठीक है, अब इसके बाद आते हैं इसकी बॉन्ड एनर्जी पे। बॉन्ड एनर्जी, अब वो बॉन्ड एनर्जी हम कैसे लिखते होते हैं? हाँ बिल्कुल, हम ना मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स को देख के लिखते होते हैं, और वो molecular orbital bonding भी हो सकते हैं और एंटी बॉन्डिंग भी। एटॉमिक ऑर्बिटल को हमने बॉन्ड एनर्जी में इंक्लूड नहीं करना। तो सबसे लो पे हमारे पास है सिग्मा टू एस, उससे ज़्यादा पे है सिग्मा स्टार टू एस, उससे ज़्यादा पे है ये दो पाई टू पी वाई और इक्वल है पाई टू पी जी के। देखो ये दोनों की आपस में एनर्जी इक्वल है और ज़्यादा है सिग्मा स्टार टू एस से, तो इसलिए इन दोनों को इक्वल लिखा। उससे ज़्यादा फिर किसकी है? सिग्मा टू पी एक्स की। इससे भी ज़्यादा किसकी है? इन दो की जो एंटी बॉन्डिंग है, pi star two P Y और बराबर है pi star two P Z के, और सबसे ज़्यादा यहां पे है सिग्मा स्टार टू पी एक्स की, इसकी एनर्जी सबसे ऊपर है, ज़्यादा है। बाकी इलेक्ट्रॉन लिखने होते हैं, इसमें दो इलेक्ट्रॉन है, इसमें दो, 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 इनमें कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दो हैं, यहाँ पे भी दो, दो, आ, यहाँ पे भी दो ही है, यहाँ पे कोई नहीं है। तो अब हम इसका मैग्नेटिक बिहेवियर अगर लिख-, आ, लिखना चाहें, मैग्नेटिक, आ, मैग्नेटिक बिहेवियर, तो बताओ क्या होगा मैग्नेटिक बिहेवियर? डायामैग्नेटिक है ना, बड़े अच्छे से समझ गए हो आप लोग क्यों डायामैग्नेटिक है। यस, क्योंकि सर इसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में या बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में हमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं मिल रहे, सारे के सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हैं। ये नहीं देखने, ये तो एटॉमिक ऑर्बिटल है, इनको छोड़ दो, इनको देखो जो सेंटर में आ रहे हैं, paired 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 empty, तो अनपेयर्ड तो कहीं भी नहीं है ना। सो दैट इज वाई जो नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल होता है N2 is diamagnetic, और डायामैग्नेटिक का मतलब मैंने आपको बताया था, या तो ये स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड की तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा या उसे स्लाइट सा रिपेल होगा। सो ये हमारे पास है डायामैग्नेटिक मॉलिक्यूल। ओके, अब, अब इसके आयंस की बात कर लेते हैं। लाइक अगर हम बात करें यहां तक, आई होप कि आपको समझ आया होगा। अभी मैंने ये चेंज क्यों आता है इस पे तो आना है। अब हम इसके आयंस की बात करते हैं। आयंस हमारे पास क्या है, अ, अगर हम बात करें N2 नेगेटिव टू की, ये इसका मॉलिक्यूलर आयन है, इसका मतलब इसने दो इलेक्ट्रॉन इनटेक किए हैं। किसने भला? N2 ने, तो ही वो N2 नेगेटिव बना ना, नेगेटिव टू। तो वो दो इलेक्ट्रॉन यहां आ जाएंगे, एक यहां और एक यहां। तो अब इसका अगर हम बॉन्ड ऑर्डर निकालें वो आएगा दो। कैसे? बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में छह इलेक्ट्रॉन, एंटी बॉन्डिंग में दो, तो छह माइनस दो divide by two and answer will comes out two. तो इसका मतलब इसका बॉन्ड ऑर्डर आया टू, ठीक है, यानी बी ओ इसका आएगा दो।
इस N2 नेगेटिव टू का। एक तो ये बात, फिर ये पैरामैग्नेटिक होगा क्योंकि ये बिल्कुल सिमिलर बन गया अब इलेक्ट्रॉन के मुताबिक, किसके कंपैरेटिव, अ, ऑक्सीजन के कंपैरिजन में अगर बात करें तो, तो ये होगा पैरामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक होगा ये, ठीक है जी। तो ये मैं किसकी बात की है, N2 नेगेटिव टू की। अब ये एमसीक्यू भी आ सकता है कि N2 नेगेटिव टू पैरामैग्नेटिक होता है या डायामैग्नेटिक। तो चूंकि इसके एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो ये हुआ पैरामैग्नेटिक। आई रियली होप कि ये आपको क्लियर होगा। अब अगर इसका पॉजिटिव आयन हम बनाते तो वो, अ, चूंकि इतना ज़्यादा, अ, कम बनता है या ना होने के बराबर बनता है तो वो हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे, सिर्फ हम N2 नेगेटिव टू को एक्सप्लेन कर रहे हैं और वो क्या होता है, पैरामैग्नेटिक होता है। तो ये हमारे पास N2 नेगेटिव टू का आयन क्या होता है, पैरा मॉलिक्यूलर आयन पैरामैग्नेटिक होता है। अब असल बात पे आते हैं। अब ये जो डिफरेंस है, अगर आपने प्रीवियस लेक्चर तो सुना है, आपको पता भी है O2 Formation कैसे होती है, N2 Formation, फिर तो आपको, अ, वो डायग्राम आती होगी, लेकिन थोड़ी सी मैं यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ आपको। लाइक अगर हम बात करें, अ, किसकी भला, ये तो अभी तक N2 मॉलिक्यूल तो हमने कर दिया हुआ है एक्सप्लेन। अब मैं आपको डिफरेंस ये बताना चाहता हूं कि क्यों O2 Formation और N2 Formation का डिफरेंस होता है। देखो, अ, ये तो सेम होता है, ये वाला O2 के लिए कहाँ डिफरेंस आता है, देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, तो ये इस तरह का होता है O2 का, ऐसे। कहीं पे डिफरेंस नजर आ रहा है आपको? मुझे आ रहा है। देखो two P X, two P Y, two P Z, इस तरह two P X, two P Y और ये टू पी जी। ऑक्सीजन में यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, इसी तरह यहाँ पे दो, एक, एक, वो यहाँ पे दो चले जाते हैं, यहाँ पे दो, यहाँ पे भी दो, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे कोई भी नहीं होता। तो इनके नाम भी हैं, यहाँ पे सिग्मा टू पी एक्स, ये pi two P Y, pi two P Z, इस तरह ये पाई स्टार, मैं थोड़ा सा रफली लिख रहा हूँ इसको क्योंकि ये पहले हम कर चुके हैं, पाई स्टार टू पी जी और ये है सिग्मा स्टार टू पी एक्स। तो कुछ इस तरह का था हमारे पास। ये किसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये O2 की बात हो रही है, O2 की। और F2 का भी मॉलिक्यूल इसी तरह से ही फॉर्म होता था, हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा भी। तो डिफरेंस स्टूडेंट्स कहाँ पे आ रहा है? हाँ, आपने ऑब्जर्व कर लिया होगा, यहां पे डिफरेंस आ रहा है, यहां, यहां देखें आप, इसके, इसको देखें, है ना, यहां पे ना पाई वाले बॉन्ड्स जो हैं, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, ये नीचे हैं और सिग्मा टू पी एक्स ऊपर है। यहां पे ऐसा नहीं है, यहां पे सिग्मा टू पी एक्स नीचे है, यानी नॉर्मल स्ट्रक्चर है ये। और, अ, पाई, अ, स्टूडेंट्स को ना अक्सर पेपर में भूलता है कि पता नहीं नाइट्रोजन में ये नीचे आएंगे, नाइट्रोजन में ये नीचे आएगा या ऑक्सीजन में। तो मैं आपको कहता हूँ ये वाला जो स्ट्रक्चर होता है ना, जो, अ, O2 या F2 का बनता है, ये नॉर्मल होता है।
तो जब हम, आ, आ, हमारा रेस्पिरेशन प्रोसेस है, नॉर्मल रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन प्रोसेस, उसमें हमें ऑक्सीजन रिक्वायर्ड है नॉर्मल रेस्पिरेशन के लिए। तो नॉर्मल से याद रखें, नॉर्मल ऑक्सीजन रिक्वायर्ड है रेस्पिरेशन के लिए, और नॉर्मल, नॉर्मली स्ट्रक्चर होता है किसका भला, O2 का। तो इस तरह से याद रखा जाएगा आपसे। ये मैंने अपनी तरफ से आपको एक ट्रिक बताई है कि ऐसे मैं याद करता था, आप भी ऐसे कर सकते हैं। तो इसका अब नॉर्मल क्यों है और इसका नॉर्मल क्यों है, इस पे हम आते हैं। मैं ना इसको कुछ यूं एक्सप्लेन करूंगा, देखिएगा ज़रा। I really hope कि आपको वो समझ आएगा जो मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले ना मैं सेकंड पीरियड के एलिमेंट्स लिखता हूँ। यहाँ पे सेकंड पीरियड के जो एलिमेंट्स हैं हमारे पास पीरियोडिक टेबल के, वो हैं यूं। सबसे पहले आता है लिथियम, फिर बेरिलियम, फिर आता है बोरोन, फिर कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन। नियॉन मैं नहीं लिख रहा क्योंकि नियॉन का मॉलिक्यूल फॉर्म नहीं होगा। अगर इन सारों के होमोन्यूक्लियर डायटोमिक में मॉलिक्यूल लिखूं, L I two, B E two, B two, C two, N two, O two, F two की बात, ये सारे मॉलिक्यूल फॉर्म हो सकते हैं कार्बन को छोड़ के, ठीक है जी, लेकिन अपनी गैशियस स्टेट में। ये वैसे तो सॉलिड होती है लिथियम, लेकिन इसका गैशियस स्टेट में L I two molecule possible है अकॉर्डिंग टू MOT। फिर बी ई टू का भी है, बी टू का भी है, सी टू का नहीं है, क्यों नहीं होता वो हम उस पर बात करेंगे। N2 का भी है, O2 का है। अच्छा, इसमें ये वाले जो है ना सारे, ये वाले, इन सारों का स्ट्रक्चर जो होता है, सारों का स्ट्रक्चर वो एक जैसा है, जैसे यहाँ पे N2 का बना हुआ है, सिर्फ इलेक्ट्रॉन की फिलिंग डिफरेंट होगी। इन दो का आपस में एक जैसा है, जैसे कि यहाँ पे बना हुआ है, इनमें भी बस इलेक्ट्रॉन की फिलिंग का फर्क है O2 और F2 की। ठीक हो गया, बात समझ आ रही है ना। अब मैं यहां पे सिर्फ डिफरेंस एक्सप्लेन करने जा रहा हूं N2 का और O2 का, मैं सिर्फ इन्हीं को हाईलाइट करता हूं, ये देखो, ठीक है। अब, अब हम, हमें पता है कि जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं एटॉमिक साइज कम होता है, बिल्कुल सही है। अब मैं सिर्फ कंपैरिजन कर रहा हूं किसका भला, नाइट्रोजन का और F2 का, कि ये क्यों चेंज आया। तो अगर हम N2 में नाइट्रोजन की सिर्फ बात करें, सिर्फ नाइट्रोजन की, और नाइट्रोजन के 2s और 2p orbitals की बात करें, जाहिर बात है नाइट्रोजन की कॉन्फ़िगरेशन में 2s भी आता है और 2p भी आता है, तो 2s की एनर्जी कम है, 2p की ज्यादा है। इन दोनों की जो एनर्जी का डिफरेंस है ना, यहां पे ये जो एनर्जी डिफरेंस है ये वाला, किन किन के दरमियान, 2s और 2p, जो नाइट्रोजन एटम के, चलो N2 को छोड़ दें, नाइट्रोजन एटम के 2s और 2p atomic orbitals के दरमियान जो एनर्जी का डिफरेंस होता है ना, that is 1195 kilo joules per mole, इतना होता है। ऑलराइट, 1195 किलो जूल्स पर मोल होता है। अच्छा, अब अगर हम इधर आए ऑक्सीजन के केस में, ऑक्सीजन के केस में जो 2s orbital है और जो 2p atomic orbitals हैं, इनके दरमियान यहां पे ये वाला जो एनर्जी गैप है ये होता है ज्यादा, और ये होता है, अ, 1595 किलो जूल्स पर मोल।
यहां एनर्जी गैप कम, ऑक्सीजन के केस में टू एस और टू पी का एनर्जी गैप ज्यादा। अब यहां पे टू एस और टू पी के ओवरलैपिंग के चांसेस ज्यादा हैं, तो चांस जब ओवरलैप होंगे ये दो तो इनके नेचर कौन सी बन जाएगी, एस पी करैक्टर आ जाएगा इनके अंदर, यानी एस और पी ओवरलैप कर गए, है ना, क्योंकि एनर्जी डिफरेंस कम था। लेकिन यहां पे ऐसी ओवरलैपिंग जिससे एस पी बने पॉसिबल नहीं है, ऐसी पॉसिबल नहीं है। तो यहां पे जो टू एस है वो प्योर टू एस ही होता है, और जो टू पी हैं ये सारे प्योर टू पी ही होते हैं, क्योंकि ये ओवरलैप नहीं करते due to huge energy gap between the atomic orbitals. लेकिन इन केस ऑफ नाइट्रोजन या इससे जो पीछे हमारे पास एटम्स हैं इनके अंदर एनर्जी का गैप होता है कम, तो ये कर जाते हैं ओवरलैप। ओवरलैपिंग से जो प्योर एस है वो प्योर एस नहीं रहता, पी प्योर पी नहीं रहता, इनके अंदर एस पी नेचर आ जाता है। दैट इज वाई यहाँ पे आपको थोड़ा सा चेंज नजर आया। ओके, तो इसका मतलब ओ टू एफ टू का मॉलिक्यूल नॉर्मली फॉर्म होता है, बाकी जो पीछे हैं उनके थोड़े से एबनॉर्मल हैं due to overlapping of atomic orbitals. So that's it about this lecture. Next lecture में हम बात करेंगे, अ, ए मॉलिक्यूल्स के लिए, और ये सिर्फ होंगे बी एस स्टूडेंट्स के लिए। This is not for that F S C students. So अगर आपको समझ आया लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।